नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Mradubhashi News और मैं हूं आपके साथ रौनक सावलानी, जो आज बात करने वाली है ऐसे कोचिंग संस्थान की जिसने देश को दिए हैं ऐसे छात्र जो आज देश का नाम रोशन कर रहे हैं। और मैं बात कर रही हूं kautilya academy की और आज मैं बात करने आई हूं kautilya academy के डायरेक्टर Ashendra mishra जी से। मैं स्वागत करती हूं सर का Mradubhashi News में।
नमस्कार। Thank you रौनक। जिस प्रकार से आपने इंट्रोड्यूस किया है तो नो डाउट एकेडमी की तरफ से ऐसे बच्चे दिए गए हैं जो देश में विदेश में सभी जगहों पर, यहाँ पर सिर्फ kautilya academy का नहीं देश का भी नाम रोशन कर रहे हैं।
जी। जी।
विभिन्न पदों पर रहते हुए उन्होंने कोरोना के समय पर इतना अच्छे तरीके से काम किया है कि भारत सरकार, राज्य सरकार की तरफ से उन्हें पुरस्कार भी दिए जा रहे हैं और उनका सम्मान भी किया जा रहा है।
जी। जी। जी।
तो सिर्फ हम देश तक की बात ना करें, देश विदेश तक की भी बात करें।
जी सर। कौटिल्य अपने आप में एक बड़ा नाम है सर। काफ़ी ऐसे छात्र आए हैं जो देश विदेश का नाम रोशन कर रहे हैं, जैसे कि अभी आपने कहा। तो सर, इस सफलता की शुरुआत कैसे हुई?
इस सफलता की शुरुआत के पीछे एक सामान्य सी बात थी कि 2003 में kautilya academy की स्थापना की गई थी और उस समय पर बच्चों के सामने एक मार्गदर्शन की बहुत बड़ी कमी थी।
जी। जी।
जो भी मार्गदर्शक थे तो एक तरह से कह सकते हैं कि वन मैन शो के रूप में, या कह सकते हैं कि एकेडमीज थी, लेकिन एक ही टीचर सभी सब्जेक्टों को पढ़ाता था, पूरा गाइडेंस एक ही टीचर के द्वारा मिलता था, तो जिसकी वजह से बच्चे अपने सभी डाउट या कह सकते हैं कि सही मार्गदर्शन नहीं पा पाते थे, जिसके कारण यहाँ पर एक ऐसे इंस्टीट्यूट की आवश्यकता लग रही थी इंदौर में ही कि जहाँ बच्चों को सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान मिल सके।
जी। जी।
इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए 2003 में जोशी जी और हमारे द्वारा kautilya academy की स्थापना की गई थी, जिसका एक मूल मंत्र रखा गया था, परिश्रम आपका, मार्गदर्शन हमारा और सफलता सभी।
जी। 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 सर, इतना इस कौटिल्य को आप इतना आगे लेके आए, तो हर किसी के पीछे एक श्रेय होता है कि हर इंसान किसी को श्रेय देना चाहता है अपनी सफलता का, तो आप किसे श्रेय देना चाहेंगे?
हमारी सफलता का जो श्रेय है वो जो स्टूडेंट हैं जिन्होंने एकेडमी पर भरोसा किया, जो टीचर्स हैं जिन्होंने अपना पूर्ण योगदान दिया और बच्चों को सफल होने में यहाँ पर आ, कह सकते हैं कि पूरा परिश्रम किया और इसके साथ साथ ईश्वर की कृपा और परिवार का साथ।
जी। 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 सर, पुरानी शिक्षा प्रणाली कुछ अलग थी, आज की शिक्षा प्रणाली कुछ अलग है, तो आप क्या मानते हैं?
शिक्षा प्रणाली कोई अलग नहीं है, बस संसाधन थोड़े से अलग हो गए हैं।
जी। जी।
पहले जिस प्रकार से गुरुकुल में पढ़ते थे तो उस समय पर एसी या ऐसे संसाधन नहीं थे, अब वो संसाधन आ गए हैं।
जी। जी। जी।
लेकिन जो गुरु शिष्य परंपरा है वो आज भी वही है।
जी।
स्टूडेंट और टीचर के बीच में जो सामंजस्य होता है वही सामंजस्य पहले भी होता था कि टीचर्स के या अपने गुरु की सभी प्रकार की बातों को मानते हुए अपने लक्ष्य को प्राप्त करना।
जी। जी।
आज भी वही है कि जितने स्टूडेंट आते हैं
जी।
अपने टीचर के द्वारा बताए गए रास्ते पर चलते हुए मार्गदर्शन यदि प्राप्त करते हैं तो नो डाउट उनको भी सफलता मिलती है। तो परिवर्तन कुछ नहीं हुआ है, बस थोड़े से जो संसाधन हैं उनमें परिवर्तन हुआ है।
जी। जी। आ, सर, आपको लगता है कि कहीं ना कहीं शिक्षा में अभी भी सुधार की ज़रूरत है?
बिल्कुल।
जी, क्या सुधार की ज़रूरत है?
सुधार की ये आवश्यकता है कि अपने देश में शिक्षा को उतना महत्व नहीं दिया जाता, टीचर्स को उतना महत्व नहीं दिया जाता जितना हम बात करें अमेरिका में, हम बात करें थोड़ा सा जापान में, जर्मनी, अगर यहाँ देखें तो शिक्षण संस्थानों को और शिक्षण संस्थान में कार्य करने वाले लोगों को जो महत्व दिया जाता है।
जी। हम्म। जी। जी।
तो पहली बात तो यही है कि अगर शिक्षक काम कर रहा है तो नो डाउट कहते भले हैं कि शिक्षक देश को आगे ले जाने वाली कड़ी को तैयार करता है, लेकिन उनके साथ में जिस प्रकार से व्यवहार होता है वो व्यवहार सही नहीं होता।
जी। जी।
ऐसा माना जाता है कि कहा जाता है कि जो कुछ नहीं कर सकता वो शिक्षक बन जाता है, लेकिन आज की डेट में अगर हम बात करें तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं कि जो कुछ नहीं कर सकता वो शिक्षक बनता है, जबकि कहना ये सही है कि जो शिक्षक बनता है वो सब कुछ कर सकता है।
जी। जी।
तो थोड़ा सा शिक्षकों को लेकर सरकार का जो नज़रिया है वो बदलना चाहिए।
जी।
दूसरी बात यह है कि जो स्टूडेंट हैं, स्टूडेंट के मन में कहीं ना कहीं पर एक टीचर को लेकर जो भाव हैं, जो आ, जो सम्मान था वो थोड़ा सा कम हो रहा है।
जी। जी।
तो जो ये देखें कि स्टूडेंट में भाव कम हो रहे हैं, उनमें परिवर्तन करने की आवश्यकता है। तो टीचर्स को भी अपनी जिम्मेदारियां अगर अच्छे से निभाएं तो नो डाउट स्टूडेंट भी उनके प्रति बहुत सम्मान करते भी हैं।
जी।
इसके अलावा ये भी देखा जाए कि अभी नई शिक्षण पद्धति लागू की गई है, जिसमें मूल उद्देश्य ये रखा गया है कि स्टूडेंट को उनके इंटरेस्ट के आधार पर उस क्षेत्र में ले जाया जाए जहाँ पर वो जाना चाहते हैं, उनके ऊपर शिक्षा थोपी ना जाए।
जी। जी।
ये नो डाउट नई शिक्षा पद्धति जो आई है, कहीं ना कहीं पर जो आने वाले कल है या अपने आने वाले जो स्टूडेंट हैं उनके लिए बड़ी सहायक होगी उनके रुचि के लक्ष्य तक पहुंचने में। तो अब थोड़ा परिवर्तन हुआ है, देखते हैं कि किस तरीके से कारगर होती है, लेकिन नो डाउट अच्छी शिक्षा पद्धति है जो अभी आई है।
जी। सर, जैसा कि हम सभी जानते हैं कोरोना महामारी चल रही है, उसके कारण लॉकडाउन लगा, सब कुछ बंद हुआ, अ, तो कोचिंग संस्थानों के लिए सरकार ने अभी तक भी कोई निर्णय नहीं लिया है।
हम्म।
तो क्या समस्याएं आ रही हैं कोचिंग संचालकों को, उनके एम्प्लॉयज़ को, कैसी दिक्कतों के सामना करना पड़ रहा है?
देखिए, सबसे बड़ी बात तो है हम स्टूडेंट की बात करें, जो कोचिंग संचालक हैं और जो टीचर्स हैं उनकी समस्याएं तो हैं, लेकिन सबसे बड़ी समस्या है स्टूडेंटों की कि जब हम ऑफलाइन पढ़ते हैं तो स्टूडेंट के पढ़ने का तरीका कुछ और होता है और टीचर्स के पढ़ाने का तरीका कुछ और होता है।
जी। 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 जी।
अब हम अगर ऑनलाइन पढ़ते हैं तो घर पे ही अगर हम बैठे हुए हैं तो ऐसी स्थिति में कभी घर वाले डिस्टर्ब कर रहे हैं, कभी बच्चा खुद मन नहीं लग रहा है तो लेट गया है, कभी वीडियो ऑफ करके कोई काम करने चला गया है।
जी।
तो ऐसी स्थिति में जो उसका एकाग्रता होती है वो एकाग्रता भंग हो जाती है।
जी। जी।
तो ऐसी स्टडी को अगर हम देखें तो वो स्टडी किसी काम की नहीं बचती है।
जी।
तो इससे अच्छा तो हमें ये दिखाई देता है कि स्टडी ना करें तो अच्छा है। उनका भी एनर्जी गई, जो पढ़ा रहा है टीचर उनकी भी एनर्जी चली जाती है।
जी।
और दूसरी बात यह है कि सही स्टडी का मतलब ये होता है कि टीचर और स्टूडेंट के बीच में आमने सामने कम्युनिकेशन होना।
जी।
जब तक कि दोनों के बीच में सही कम्युनिकेशन नहीं होगा, इंटरेक्शन सही नहीं होगा, आप एक सही स्टूडेंट नहीं बन पाएंगे, एक, एक सही वो टीचर नहीं बन पाएंगे।
जी।
क्लियर बात। दूसरी बात, एक जो स्टूडेंटों का ग्रुप डिस्कशन चला करता था कि क्लास ख़त्म होने के बाद जो उनका ग्रुप डिस्कशन होता था, वो ग्रुप डिस्कशन ख़त्म होने की वजह से उनके बीच में जो एक पढ़ने की जो एनर्जी होती थी, एक कंपटीशन की जो एनर्जी होती थी, वो कंपटीशन की एनर्जी भी लगभग लगभग ख़त्म हो चुकी है। इसके अलावा ना तो वो किसी प्रकार से टेस्ट अच्छे से दे पा रहे हैं। अगर हम ऑनलाइन टेस्ट देते हैं तो बच्चा कितनी ईमानदारी से दे रहा है, कितने ईमानदारी से नहीं दे रहा है, ये भी क्लियर नहीं होता है।
जी।
इसके अलावा अगर हम बच्चे से किसी प्रकार के क्वेश्चंस पूछते हैं तो बच्चे उतने एनर्जी के साथ आंसर देने के लिए तैयार नहीं होते, अर्थात हम कह सकते हैं घर पे होमवर्क ही नहीं करते हैं।
जी।
दूसरी हम बात करें कि कोचिंग जो ऑनर्स हैं और जो टीचर्स हैं, तो उनके साथ सबसे बड़ी समस्या आ रही है आर्थिक।
जी।
कि जो मकान मालिक हैं, जो जिनकी कोचिंग किराए पर चलती हैं, उनको किराया देना है।
जी।
उनके पास जो लोन्स की लाइबिलिटीज़ हैं, वो लोन्स की लाइबिलिटीज़ हैं। जो टीचर्स को पेमेंट कुछ करना है तो वो पेमेंट की लाइबिलिटीज़ हैं।
जी।
तो ये वाली समस्याएं उनके साथ में है। दूसरी बात अगर हम देखें तो इस टीचर्स को देखा तो यहाँ पर ऐसे कोचिंग संस्थान जो छोटी कोचिंग संस्थानें हैं या जिनकी हम बात करें तो उनके साथ समस्या हो रही है कि उन्होंने टीचर्स को अभी बंद कर दिया, नो पे नो वर्क पर।
हम्म।
अब जो टीचर्स के ऊपर लाइबिलिटीज़ जो परिवार की हैं तो उनकी परिवार की लाइबिलिटीज़ का क्या करें? तो ऐसी स्थिति में उन टीचर्स को बराबर पेमेंट नहीं मिल पा रहा है।
जी।
चौथी बात कि यहाँ पर टीचर्स के साथ साथ जो कोचिंग में काम करने वाले वर्कर्स हैं, अब ठीक है आप जूम क्लास पे या गूगल मीट पे या किसी भी अपने खुद के ऐप पर आप क्लासें तो टीचर्स के माध्यम दिलवा रहे हो, लेकिन आप वो सोचिए कि जो कोचिंग में जो वर्कर काम किया करते थे, साफ सफाई का काम करना, पानी पिलाने का काम करना, ये इन वर्कर्स को क्या करें हम?
जी। जी।
ये वर्कर बेचारे घर बैठ गए, इनके पास में कोई जॉब नहीं दिखाई दे रही है, तो उनकी तो बिल्कुल हम कह सकते हैं कि आर्थिक स्थिति बिल्कुल ख़राब ही हो चुकी है।
जी। जी। जी।
तो ऐसा बहुत बड़ा वर्ग जो पूरी तरह से बेरोजगार हो चुका है तो वो भी खत्म हो गया। इसके साथ अगर कोचिंग में बच्चे नहीं आ रहे हैं, जैसे हम बात करें इंदौर में बच्चे बाहर से नहीं आ रहे हैं, तो हॉस्टल्स, मेस, यहाँ पर छोटे जो छोटी छोटी चाय की दुकानें होती हैं, नाश्ते की दुकानें होती हैं, लगभग अगर हम देखें तो इनकी आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है, पूरा व्यापार, पूरा बिजनेस ठप हो चुका है।
जी। जी। पूरा व्यापार ठप है। जी।
हम कह सकते हैं जो कोचिंग हब हैं वो क्षेत्र तो आर्थिक स्थिति की में देखें तो उनकी कमर ही टूट गई है।
जी। जी।
तो सरकार को कुछ ना कुछ ऐसा करना चाहिए जिसके माध्यम से ये सारे जो व्यापार हैं वो बच्चों का भी अगर हम देखें तो हित हो सके, ऐसे निर्णय लेना चाहिए।
जी। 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 सर, कोचिंग संस्थान के तरफ से अगर हित में सरकार अगर फैसला लेती भी है तो कोचिंग संस्थानों का किस तरह से तैयारी है कि क्लासेस चालू करेंगे ऐसी स्थिति में?
देखिए बिल्कुल, पहली बात तो ये है कि हम ये बताएं आपको कि अपने यहाँ पर कोचिंग संस्थान में अधिकतर जो बच्चे आते हैं वो बच्चे आते हैं बारहवीं के बाद, अगर पीएससी इस कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की बात करें।
जी। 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 जी।
जो छोटे क्लास के कोचिंग संस्थान हैं उनमें भी अगर हम देखें तो थोड़ा सा पाँचवीं आठवीं के बाद ही कोचिंग बच्चे जाते हैं।
जी।
तो सरकार की जो गाइडलाइन है कि बच्चों को सोशल डिस्टेंसिंग करवा के रखना, सैनिटाइज़र का यूज़ करना, मास्क लगा के रखना, तो ये सारी चीज़ें जो सरकार ने स्कूलों के लिए डिसाइड करके रखी हैं अभी फ़िलहाल, वो सारी व्यवस्थाएं कोचिंग संस्थानों के पास हैं और उनसे बेहतर हैं।
जी। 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 जी।
क्योंकि यहाँ पर बड़े बच्चे आते हैं तो सबसे बड़ी बात यही है कि बच्चा स्वयं अपनी सावधानी को ध्यान में रखते हुए कार्य करेगा और कोचिंग इंस्टीट्यूट भी अपनी सावधानी को ध्यान में रखते हुए क्लासेस लेंगे।
जी।
तो ये
तो सर, अ, जैसे कि आपने कहा कि सब लोग स-, सब कुछ सेफ्टी से होगा, तो अब इसके बाद अगर हम आपसे ये जानना चाहें कि क्या सिलेबस को कम कर देना चाहिए, अ, सरकार की तरफ से, जैसे कि टाइम बहुत कम बचा है तो उसको देखते हुए क्या सिलेबस कम होना चाहिए?
बिल्कुल। एक्चुअल अगर हम स्कूलों की बात करें तो सिलेबस को देखें कि कम टाइम कम बचा है तो थोड़ा सिलेबस कम होना चाहिए।
जी। जी।
तो कह सकते हैं बिल्कुल कि अगर एग्ज़ाम हमारे पास में करीब है तो सिलेबस कम होना भी चाहिए। रीज़न क्या बनता है कि अगर हम सिलेबस कम नहीं करते हैं तो बच्चे के ऊपर एक्स्ट्रा बर्डन होता है।
जी। जी।
जहाँ चार पाँच घंटे में वो अपनी स्टडी अच्छी कर सकता है, उसको दस घंटे बैठना पड़ेगा, तो उसका जो बचपना है वही ख़त्म हो जाएगा।
जी।
हमारा मेन उद्देश्य एग्ज़ाम का क्या होता है कि बच्चे में को हमने जो सिलेबस दिया है वो पूर्ण नॉलेज है कि नहीं है। एग्ज़ाम का मेन उद्देश्य ये होता है। बाकी एक्स्ट्रा जो नॉलेज है बच्चा तो कभी भी गेन कर सकता है, क्योंकि ये नहीं कह सकते कि जितना हमने सिलेबस दिया है उस सिलेबस के बाद बच्चे को कभी ज़िंदगी में कुछ पढ़ना ही नहीं पड़ेगा।
जी।
बच्चे को तो भविष्य में भी बहुत कुछ एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ता है जो सिलेबस में भी नहीं है।
जी।
तो सिलेबस का मुख्य आधार ये नहीं है कि सिर्फ हम यहाँ पर बच्चों को पूरा इंटेलिजेंट बनाने वाले हैं। सिलेबस का आधार सिर्फ इतना सा था कि हमने बच्चे को जो क्लास में रखा है उस क्लास के आधार पर उसका जो नॉलेज है उतना हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा, पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा है, और अगले स्टेप में जाने के लायक उसमें योग्यता है कि नहीं है। तो नो डाउट सिलेबस कम होना चाहिए अगर हम एग्ज़ाम जल्दी कराते हैं तो।
सर मेरा आखिरी क्वेश्चन आपसे, आप सरकार से क्या अपील करेंगे कोचिंग संस्थानों की तरफ से?
सरकार से अपील तो सिर्फ इतनी ही है कि लगभग लगभग सभी सेक्टर्स खोल दिए गए हैं और ऐसे सेक्टर भी खोले गए हैं जहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि सभी सावधानी बरतें, लेकिन कोचिंग इंस्टीट्यूट एक ऐसी संस्थान है जहाँ पर सभी शिक्षित वर्ग आता है, और अगर शिक्षित वर्ग आता है तो नो डाउट वो वर्ग अपनी सावधानी स्वयं रख सकता है।
जी। जी। जी।
और दूसरी बात है कि अगर व्यक्ति शिक्षित होता है तो नो डाउट देश शिक्षित होता है। हमारे समाज में नो डाउट ऑनलाइन क्लासेस जिस प्रकार से दी हैं तो कभी भविष्य था भी नहीं उस चीज़ का लेके देखें, और सही स्टूडेंट वही बन के आ पाता है जो टीचर्स के साथ में इंटरेक्ट होकर काम करता है। तो ऐसे बचपने को ना बिगड़ने दें। रही बात बड़े बच्चों की, कंपटीशन एग्ज़ाम के बच्चों की, तो जिस प्रकार से सरकार वैकेंसी निकालने की अभी घोषणा कर चुकी है, तो ऐसी स्थिति में उनके भविष्य को भी ध्यान रखें, क्योंकि उनके कंपटीशन में, उनके एग्ज़ाम में कोचिंग संस्थान बहुत महत्वपूर्ण योगदान रखती हैं और बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती भी हैं। तो बस यही कहेंगे कि कल के भविष्य को भी देखें और उसके लिए आज निर्णय लें।
जी। शुक्रिया सर आपका बहुत बहुत, आपने आपका कीमती वक्त दिया। तो ये थे हमारे साथ kautilya academy के डायरेक्टर ashendra mishra जी। धन्यवाद करूंगी सर मैं आपका तहे दिल से।
Thank you.